हेलो एवरिवन, वेलकम टे टूमाथ्स इस वीडियो में हम लोग क्वेशन नम्बर थर्ड का सेकेंड पार्ट सॉल्व कर रहे हैं इस एक्सिसाइज में अल्मोस्स सारे क्वेशन सेम हैं कोई डिफरेंज नहीं है क्वेशन में same procedure है, same तरीके से solve करना है सारे questions को ठीक है, इस वाले में भी आपने क्या करना है prove करना है, 7 root 5 क्या है एक irrational number है आप 7 root 5 को क्या consider कर लो, rational consider कर लो, उसको A upon B की form में लिख लो जहां पे दो condition होनी चीए B not equal to 0 होना चीए और ये दोनों के सिर्फ 1 ही एक common factor होना चीए ठीक है, तो अगर आप इसको consider कर रहे हो कि this equals to A upon B है, means अगर आप consider कर रहे हो कि ये एक rational number है तो that means उसको A upon B की form में लिखा जा सकता है है ना, तो इसका मतलब है यहाँ पे ये वाला side और दोनो side क्या है, दोनो rational है, ठीक है लेकिन मैं इसको solve करके किसी तरह के से prove कर देता हूँ कि नी जी एक side तो है irrational तो इसका मतलब मैंने अपनी बात को गलत साबित कर दिया तो जब ये rational नहीं रहा तो automatically ये क्या convert हो गया ये irrational number में convert हो गया ठीक है, तो आपने let किया इसको कि ये क्या एक rational number है ये प्रूव करना है कि ये irrational है, तो मैंने इसको assume कर लिया, let 7 root 5 is a rational number ठीक है और इसको a upon b की फॉर्म में लिखा जा सकता है b not equals to 0 और इनमे कोई भी common factor नहीं है other than 1 तो इसको a upon b की फॉर्म में लिखने के लिए 7 root 5 को equals to a upon b लिखा जा सकता है बहुत बढ़िया next slide देखते है तो sorry, तो अगर इसको a upon b की फॉर्म में लिखा जा सकता है तो अब मैं एक काम करता हूँ यहाँ से जो 7 था, उसको equals to a upon b उदर shift कर देता हूँ root 5 किसके बराबर होग है, a upon 7 b ठीक है, तो a upon 7 b क्या है, एक rational है क्योंकि a upon b क्या था, rational तो उसको अगर 7 से multiply कर दोगे तो भी कोई फरक नहीं पड़ेगा क्योंकि दोनों क्या है, a upon b की फॉर्म में लिखा जा सकता है और यहाँ पे a और b में अभी भी कोई common factor नहीं रहा क्योंकि आपने सिर्फ b को 7 से multiply किया, ना कि a को a और b के बीच में अभी भी कोई common factor नहीं है, तो यह left, right hand side तो हमारा अभी भी rational है, but left hand side हमारा root 5 रह गया root 5 क्या होता है obviously एक irrational number होता है पिछले वीडियो में भी आपको समझाया कि root 5 क्या होता है irrational number होता है तो इसका मतलब rational और irrational दोनो right hand side left hand side बराबर अब नहीं रहे तो इसका मतलब एक side irrational प्रूव हो गया, तो अगला भी obviously irrational कैसे रह सकता है, मतलब हमने अपनी बात कोई गलत प्रूव कर दिया because rational is not equal to irrational तो हमने starting में जो assumption कि लिया था, कि हमारा जो number है वो irrational है, वो गलत हमने प्रूव कर दिया, तो that means 7 root 5 क्या प्रूव हो गया, एक irrational number प्रूव हो गया, तो इस तरह के से इस question को आप easily solve कर सकते हो, देखे इस exercise में सारे के सारे questions सब की working बिलकुल सेम है, तो आपको अगर एक बार concept समझ आ गया कि क्या कर रहा है, तो आप सारे questions को easily solve कर सकते हो, right तो आपको प्लीज मुझे बते ये वीडियो कैसा लगा आपको अगर इस वीडियो में समझने में problem हुई हो तो आप प्लीज पहले वाला वीडियो आपको एक बार देखिये जिसमे में धंक से उसको समझाया कि किस तरीके से सारी चीजे काम कर रही है, स्चिल कोई problem होता है तो हमने नीचे WhatsApp number दिया हुए description में आप प्लीज उसमें message कीजिये, call कीजिये, आप हमें question कर सकते है और मुझे पते कमेंट में आपको वीडियो कैसा लगा सब्सक्राइब कीजिये प्लीज चैनल को आप हमारा अप भी डाउंलोड कर सकते है description में हम लोगों ने उसका link दिया हुए thank you very much for watching